Hi everyone, welcome to Global Online. This is Ankita Sood. So paper one में आज हम टाइप्स ऑफ रिसर्च के मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस लेकर आए हैं जो कि एग्जाम में आपको अच्छा स्कोर करने में ज़रूर मदद कर सकते हैं। तो इसीलिए फिर स्टूडेंट्स आज का सेशन शुरू करते हैं।
स्टूडेंट्स, पेपर को क्वालिफाई करने के लिए ये बहुत ज़रूरी है कि आप सभी एग्जामिनेशन के लेवल के हिसाब से तैयारी करें। एंड इसके लिए complete course मैं लेकर आई हूँ जहाँ पर डेली Live Lectures के साथ आपका पूरा सिलेबस तो कवर हो ही जाएगा, साथ ही टॉपिक वाइज MCQs और PYQs भी हम आपको देते हैं। नोट्स बनाने में बच्चों का बहुत समय बर्बाद होता है, इसीलिए आपको यहाँ पर हम PDF Notes देते हैं जिसकी मदद से आप बहुत अच्छे से पढ़ाई कर सकते हो बिना अपना समय बर्बाद किए। साथ ही फुल सिलेबस मॉक टेस्ट है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है आपकी रिवीजन के लिए। एंड ये 5000 MCQ क्वेश्चन बैंक में से मैं आपको गारंटी देती हूँ कि Paper 1 में 50 में से 35 प्लस क्वेश्चंस आपको यहाँ से जरूर देखने को मिलेंगे। न्यू बैच हमारा कमिंग मंडे से स्टार्ट होने वाला है। इस बैच के लिए और पूरी इंफॉर्मेशन के लिए आप या तो गिवन नंबर्स पर कांटेक्ट कर सकते हैं या फिर कुछ फ्री कंटेंट के लिए भी आप Global Online App को डाउनलोड कर सकते हो ताकि आपको पता चल जाए कि कैसा ये कोर्स है और कैसे हम आपको सर्विसेज प्रोवाइड करवाते हैं। सर्च बार में कोर्स को सर्च कीजिए, कंटेंट पर जाओगे तो English Hindi bilingual separate courses आपके सामने आ जाएंगे जहां पर आपको यूनिट वाइज फोल्डर्स मिल जाते हैं। इसका ये फायदा है कि आप चाहो तो किसी भी यूनिट में MCQs या थियरी के जरिए अपनी तैयारी शुरू कर सकते हो। एंड यकीन रखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट कोर्स है जो कि आपको एग्जाम में बहुत अच्छा स्कोर करने में मदद कर सकता है।
फर्स्ट क्वेश्चन है, which type of research encourages participants perspective? निम्नलिखित में से कौन सा ऐसा रिसर्च का प्रकार होता है जो कि शोध में जो भी प्रतिभागी होते हैं, जो भी पार्टिसिपेंट्स होते हैं, उनके दृष्टिकोण को प्रोत्साहित करने में मदद करता है, उनके दृष्टिकोण को अच्छे से समझने में मदद करता है। ऑप्शंस है हमारे पास historical research, experimental research, ethnographic method. So देखो यहाँ पर हिस्टोरिकल रिसर्च क्या होता है, ऐतिहासिक शोध, यानी कि जो चीजें ऑलरेडी हो चुकी हैं, अब जो चीजें हिस्ट्री बन चुकी हैं, जिन चीजों में अभी हम कोई बदलाव नहीं ला सकते या जो इंसान हमारे सामने अभी है ही नहीं, जो हिस्ट्री बन चुका है, उनके बारे में कुछ भी पढ़ लें, क्या उनके जो प्रतिभागी हैं उनके दृष्टिकोण को हमारा प्रोत्साहित करने का कोई मतलब बनता है? नहीं बनता है, क्योंकि वो लोग अभी है ही नहीं, वो हिस्ट्री बन चुके हैं। तो ये तो गलत ऑप्शन है। एक्सपेरिमेंटल रिसर्च हमेशा एक्सपेरिमेंट करता है, जिस चीज के बारे में हमें पता नहीं होता उसमें कुछ नया प्रयोग करके नया ढूंढने की कोशिश करता है, तो ये भी गलत ऑप्शन है इसमें, क्योंकि प्रतिभागियों को किसी भी तरीके से, उनके दृष्टिकोण को किसी भी तरीके से प्रोत्साहित करने का कॉन्सेप्ट नहीं होता। जैसे साइंस लैब में एक्सपेरिमेंट होते हैं तो उनके दृष्टिकोण से रिलेटेड यहाँ पर कोई पॉइंट नहीं रहता। अगला ऑप्शन है एथनोग्राफिक मेथड, यानी कि निर्वंश विज्ञान विधि। ये आपका करेक्ट आंसर होगा, क्योंकि देखो एथनोग्राफिक मेथड मैंने आपको बताया था ये क्या करता है? किसी भी ग्रुप, किसी भी कम्युनिटी या फिर किसी भी कल्चर के अंदर जो लोग काम कर रहे हैं उन लोगों के बिहेवियर को समझने में मदद करता है। उन लोगों का आपस में कैसे बातचीत है, उन लोगों की एक दूसरे के साथ सोशल इंटरेक्शन कैसी है, ये सब कुछ जानने में एथनोग्राफिक रिसर्च मदद करता है, जिससे कि पार्टिसिपेंट के दृष्टिकोण को बढ़ावा दिया जाता है, उनको प्रोत्साहित किया जा सकता है। सो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी। अगला सवाल है quantitative research is also called what. So हमने पढ़ा था मात्रात्मक अनुसंधान क्या होता है, एथनोग्राफिक होता है, ये इसका टाइप तो होता है, लेकिन और ऑप्शंस भी देख लेते हैं। अनस्ट्रक्चर्ड अप्रोच ये भी नहीं होगा क्योंकि अनस्ट्रक्चर्ड होता है आपके पास क्वालिटेटिव, ठीक है, क्वालिटेटिव रिसर्च अनस्ट्रक्चर्ड होता है। डिस्क्रिप्टिव अप्रोच क्वांटिटेटिव हमें क्या करता है, क्वांटिटी में रिजल्ट बताता है कि ग्राफिकल फॉर्मेट में रिजल्ट बताता है, तो ये डिस्क्रिप्शन के अंदर तो नहीं आता। एंड लास्ट ऑप्शन है स्ट्रक्चर्ड अप्रोच यानी कि संरचित दृष्टिकोण। तो एक चीज को हमेशा ध्यान रखिए, जो क्वांटिटेटिव होता है, ठीक है, क्वांटिटेटिव रिसर्च का एक एग्जाम्पल मैंने आपको बताया था, हम सर्वे करवाते हैं, हम पोल्स करवाते हैं, हम क्वेश्चनएयर्स करवाते हैं, ये सब चीजें क्या होती है, एक प्रॉपर प्लान करके ही करवाई जाती है। अब ऐसा तो नहीं है आपको किसी चीज पे सर्वे करने का मन किया, आप उठे और पब्लिक के पास चले गए, ऐसे कभी सर्वे नहीं होगा। सर्वे के लिए आपके पास एक प्रॉपर प्रॉब्लम होनी चाहिए, एक ऑडियंस आपको पता होना चाहिए। हमने डिस्कस किया था कि एक ऑडियंस क्या होती है, टारगेट ऑडियंस क्या होती है, कि जो हमारा सवाल है वो किस एज ग्रुप के लोगों से हम पूछेंगे, ये पता होना चाहिए। तो इसीलिए क्वांटिटेटिव रिसर्च अगर आपको पता है कि सर्वे, पोल्स और क्वेश्चनएयर होता है, तो आप अच्छे से आंसर दे पाओगे कि ये हमेशा एक स्ट्रक्चर्ड अप्रोच होता है, एक प्रॉपर प्लानिंग के साथ इसको किया जाता है। सो करेक्ट आंसर है यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी। अगला सवाल है the research conducted after the careful inquiry is known as. मैंने आपको बताया था कल ही कि एक फैक्ट है, एक इंसिडेंट है, इंसिडेंट हो गया, उसके बाद हमें पता चला, फिर हमें जानना है कि भाई ये इंसिडेंट क्यों हुआ था, इसके पीछे क्या कारण था। तो ऐसे में कौन सा रिसर्च यूज होता है, ऐसे में यूज कौन सा करते हैं, applied action, both applied and action या फिर फंडामेंटल। तो करेक्ट आंसर क्या है, option number one, that is applied research. ठीक है, अच्छे से, बहुत अच्छे से हमने किसी चीज की इंक्वायरी कर ली, बहुत अच्छे से हमने उस चीज को समझ लिया, उसके बाद उस नॉलेज को अप्लाई करना, that is called applied research. अगला है a researcher attempts to evaluate the effect of method of feeding on anxiety proneness of children. इसमें कौन सा रिसर्च का मेथड यूज होगा। अब देखो इस क्वेश्चन को नहीं समझ आया, थोड़ा सा लेंदी स्टेटमेंट है, आपको क्या समझना है इन्होंने बोला है कि एंजाइटी प्रोननेस वाले जो बच्चे होते हैं, ठीक है, चिंता प्रवणता टाइप के जो बच्चे होते हैं, उनको कुछ अच्छे से खाना पीना खिलाया, उनको खुश रखा, अच्छे से वन मंथ मान लीजिए ये चीज ट्रीटमेंट उनको करवाया गया, उसके बाद उसका क्या इफेक्ट पड़ा उन बच्चों पे, क्या वो सही हुए या नहीं हुए, इसको जानने के लिए कौन सा रिसर्च इस्तेमाल किया जाएगा, ये पूछा है। ऑप्शंस है case study, experimental, ex post facto या फिर survey method. So correct answer है एक्सपोस्ट फैक्टो, क्योंकि इंसिडेंट हो चुका था, बच्चे एंजाइटी प्रोननेस से पहले से जूझ रहे थे, अब उनको ठीक करने के लिए एक ट्रीटमेंट लिया था, वो जानना है हमें कि असर वो किया या नहीं किया, उस पे जो रिसर्च होगी that is ex post facto research method. Which of the following research methodologies is most closely associated with the positivist philosophical framework? ठीक है, इसमें कहा है कौन सी शोध पद्धति प्रत्यक्षवादी दार्शनिक ढांचे से सबसे अधिक निकटता से जुड़ी हुई है। तो सबसे अधिक निकटता से जुड़ी हुई होती है एक्सपेरिमेंटल रिसर्च, यानी कि प्रायोगिक अनुसंधान। अगला सवाल बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत बार एग्जाम में आया है, टाइप्स ऑफ रिसर्च और उसके इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट्स। देखो, अप्लाइड, बेसिक, क्वांटिटेटिव, क्वालिटेटिव, बहुत बार हमने डिस्कस की हैं चीजें, तो देखते हैं। सबसे पहला है बेसिक, इसी से आपको मिल जाएगा। एक्सप्लोरेशन, डिस्क्रिप्शन, किसी कॉन्सेप्ट को एक्सप्लोर करना, उसको डिस्क्राइब करना। ऑब्जेक्टिव असेसमेंट क्या है उस पर फोकस रखना, अपने सिर्फ नॉलेज को बढ़ाना, टू फाइंड प्रैक्टिकल solution, रोज की जो रोजमर्रा की जो छोटी मोटी प्रॉब्लम्स होती हैं उसके प्रैक्टिकल solution को ढूंढना। ठीक है, सो यहाँ पर देखो अच्छे से पढ़ो, आप लोगों को आसानी से इसका क्वेश्चन का आंसर मिल जाएगा। क्या होगा इसमें, देखो बेसिक रिसर्च से हम लोग देखते हैं। सो बेसिक रिसर्च ये बताता है नॉलेज को कंट्रीब्यूट, नॉलेज में कंट्रीब्यूशन करना, यानी कि नॉलेज को बढ़ाना। ठीक है, सो ये आ गया बी का थर्ड ऑप्शन। सो बी के थर्ड ऑप्शन से आपको यहाँ पर करेक्ट आंसर मिल जाएगा ऑप्शन नंबर टू। ठीक है, जिसमें कि अप्लाइड रिसर्च हमें बोलता है कि प्रैक्टिकल solution होता है, जो प्रॉब्लम रोज में छोटी मोटी छोटी मोटी प्रॉब्लम्स आती रहती हैं, उन सभी प्रॉब्लम्स को कैसे हम solution दे सकते हैं उसका। क्वांटिटेटिव हमें बोलता है ऑब्जेक्टिव असेसमेंट के ऊपर काम करना है, एंड क्वालिटेटिव रिसर्च बोलता है कि कैसे हम एक्सप्लोर कर सकते हैं और डिस्क्राइब कर सकते हैं। मैंने आपको बताया था एक्सप्लोरेटरी रिसर्च और डिस्क्रिप्टिव रिसर्च आपका क्वालिटेटिव के अंदर आता है, तो वो अगर आपको याद होता तो यहाँ से आपको आंसर्स इजीली मिल जाने थे।
अगला क्वेश्चन है, in which of the following research paradigms the focus of concern is on interpreting reality in terms of participants perspective. ठीक है, हमें क्या करना है, इसमें बोला है कि एक पार्टिसिपेंट जो शोध के प्रतिभागी हैं उनके संदर्भ में हमें इंटरप्रेट करना है रियलिटी को। ठीक है, वास्तविकता को हमें यहाँ पर क्या करना है, आ, उसकी व्याख्या करनी है। तो इसमें कौन सा रिसर्च इस्तेमाल किया जाएगा, शोध का कौन सा प्रतिमान इसमें इस्तेमाल किया जाएगा, एक्सपेरिमेंटल, एक्सपोस्ट फैक्टो, एथनोग्राफिक या फिर सर्वे। सो करेक्ट आंसर होगा एथनोग्राफिक। मैंने आप लोगों को फर्स्ट क्वेश्चन में ही बता दिया था। ठीक है, जो रियलिटी होती है जहाँ पर भी पार्टिसिपेंट यानी कि जो भी रिसर्चर हैं या पार्टिसिपेंट्स हैं या उम्मीदवार हैं, उन लोगों के पर्सपेक्टिव पे, उन लोगों को ध्यान में रखते हुए बात की जाएगी, वो हमेशा निर्वंश विज्ञान अनुसंधान ही होगा। उसका एक एग्जाम्पल जो बताया था, याद होगा आप लोगों को कि एक ऑफिस में मान लो तीस लोग हैं, वो तीस लोग आपस में कैसे बातचीत कर रहे हैं, क्या उनका पॉइंट ऑफ व्यू है किसी भी चीज को लेकर के, ये सब चीजों का अगर हम डिस्कशन कर रहे होंगे तो वो एथनोग्राफिक में आएगा, यानी कि पार्टिसिपेंट के पॉइंट्स को हम ध्यान में रखेंगे। A researcher conducted a study to have initial idea of scope and magnitude of the problem under study and to test the feasibility of more extensive research. ऐसे रिसर्च को हम क्या कहेंगे? सो, ऐसे रिसर्च को क्या कहेंगे? देखो, ओके, एक ऐसी रिसर्च, एक रिसर्चर ने देखो एक स्टडी की जिसमें उनके पास ना एक थोड़ा सा आइडिया है, रिसर्च का जो प्रॉब्लम है उसका थोड़ा सा आइडिया है कि इसका क्या स्कोप हो सकता है, क्या प्रॉब्लम हो सकती है, किस लेवल पर ये प्रॉब्लम होगी। तो ऐसे समय में उन्होंने जो रिसर्च किया उसको कहेंगे हम एक्सप्लोरेटरी रिसर्च। एक्सप्लोरेटरी में इनिशियल आइडिया, ये इसका एक ट्रिक था। मैंने आपको पहले भी बताया था कि एक्सप्लोर करना यानी कि जिसमें एक रिसर्चर के पास या तो थोड़ा सा नॉलेज है या बिल्कुल भी नॉलेज नहीं है प्रॉब्लम के बारे में। तो पहले क्या करते हैं, वो प्रॉब्लम को समझते हैं। इसमें दो चीजें थी, एक इनिशियल आइडिया और प्रॉब्लम अंडर स्टडी, कि वो प्रॉब्लम को अभी पढ़ रहे हैं, प्रॉब्लम को अभी समझ रहे हैं। इन टर्म से ही आपको मिल जाता answer exploratory study. A non-government organization conducted a study in Gram Panchayat to see the impacts of campaign approach on enrollment and retention of rural elementary school children. एक ऑर्गेनाइजेशन ने ग्राम पंचायत में एक स्टडी की थी, उन्होंने एक कैंपेन रखा था, ठीक है, कि कैसे एलिमेंट्री स्कूल के बच्चे एनरोल होते हैं रूरल एरियाज के, और ये सब चीजों पर कुछ सर्वे हुआ था। तो उन्होंने अब देखा कि उसमें इन्होंने बताना है कि ये कौन सा एग्जाम्पल है, कौन से रिसर्च का एग्जाम्पल है। Descriptive, field, ex post facto, historical research. बहुत आसान है, तुक्का भी लगाते तो आपको पता लग जाता कि ये फील्ड एक्सपेरिमेंट है। यानी कि अब देखो ग्राम पंचायत में या फिर कोई महिला मंडल ग्रुप्स होते हैं, इन सबको इकट्ठा करके कोई नई चीज अगर सरकार सिखाती है या फिर इन सब इस तरीके के एग्जाम्पल्स अगर आपको क्वेश्चन में दिखते हैं तो वो फील्ड एक्सपेरिमेंट ही होते हैं, फील्ड स्टडी ही होती है। ठीक है, तो यहाँ पर यही से आपको पता लग जाता कि ग्राम पंचायत आई है, यानी कि पब्लिक इससे जुड़ी हुई है, आम जनता इससे जुड़ी हुई है, और आम जनता जब भी जुड़ती है तो वो फील्ड एक्सपेरिमेंट होने के ही चांसेस होते हैं करेक्ट आंसर में। ठीक है, In which of the following research methods, manipulation and control of variables and randomization of sample are two of the basic requirements? So ये क्या है? कौन से रिसर्च में ऐसा होता है कि जो भी वेरिएबल्स हैं उनका मैनिपुलेशन और कंट्रोल किया जाता है एंड सैंपल को रैंडम रैंडमाइजेशन उनका किया जाता है, नमूनों का यादृच्छिकरण किया जाता है। तो ये होता है आपके पास एक्सपेरिमेंटल रिसर्च कि जो भी आपके पास चीजें, जब भी देखो इसका भी एक ट्रिक था क्वेश्चन का यही कि जब भी वेरिएबल्स को कंट्रोल किया जाता है, इसको आप ऐसे याद रखो, साइंस लैब में एक्सपेरिमेंट्स होते हैं और साइंस में जो भी केमिकल्स हैं उन केमिकल्स पर आपको कंट्रोल रखना होता है कि अगर केमिकल की एक ड्रॉप भी ज्यादा मिक्स हो जाए दूसरे से तो वो गड़बड़ हो सकती है, ब्लास्ट हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। तो जब भी वेरिएबल्स को कंट्रोल करने और मैनिपुलेट करने की बात आती है, ये टर्म्स आपको साथ में नजर आती है, तो क्वेश्चन बिल्कुल मत समझिए, डायरेक्ट आंसर पर जाइए कि एक्सपेरिमेंटल रिसर्च ही आपका सही आंसर होगा। ठीक है, सो ये थे आज के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि ज़रूर अपकमिंग एग्जाम में आएंगे ही। तो आप सभी स्टूडेंट्स को अगर अभी भी कोई सवाल है तो मुझे कमेंट करके पूछ सकते हो एंड इसी तरीके के सेशंस अगर चाहते हो कि हम कंटिन्यू करें तो भी आप हमें ज़रूर बताइए। So thank you so much everyone and I wish you all the very best.